नमस्कार प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का Mint Talk India में। हम पढ़ रहे थे आपके NCERT class 5 Hindi का चैप्टर नंबर 15 Bishan की दिलेरी। अपने Part 1 वीडियो में हमने इस पेज में इसी लाइन के यहाँ पे ख़त्म किया था और देखा था कि बिशन तीतर को अपने सीने से लगाते हुए, शिकारियों से बचाते हुए दौड़ दौड़ कर बिशन कर्नल दत्ता के फार्म हाउस के पीछे पहुंच गया था। अब हम आगे पढ़ते हैं और जानते हैं कि बिशन ने तीतर की जान को कैसे बचाया। फार्म हाउस में बहुत खामोशी थी। खामोशी मतलब साइलेंस। वहाँ ज़्यादा शोर शराबा नहीं हो रहा था। बस रसोई घर से प्रेशर कुकर के सीटी की आवाज़ आ रही थी, यानी कि कर्नल साहब की जो वाइफ थी, पत्नी, वो खाना बना रही होगी। मुर्गियाँ अभी अपने दड़बे में ही थी। दड़बे यानी कि जहाँ पे मुर्गियाँ को रखा जाता है। डोमेस्टिक फार्म में अगर आप गए हो, मुर्गियों को एक स्पेशल वुडन टाइप के बॉक्स में रखा जाता है, वही कहलाता है दड़बा। मुर्गियां भी अपने दड़बे में ही थी और गुलाब चंद सामने के बरामदे को साफ कर रहा था। गुलाब चंद कौन था? कर्नल साहब के घर पे कोई काम करने वाला कर्मचारी जो सामने के बरामदे को साफ कर रहा था। अचानक कर्नल साहब का जो अल्सेशियन कुत्ता था वो जोर जोर से भौंकने लगा, क्योंकि वह किसी अजनबी को देखकर ही इस तरह भौंकता है। तो कुत्ते क्योंकि बहुत वफादार होते हैं, उनके घर में कोई भी स्ट्रेंज पीपल, अनजान व्यक्ति, स्ट्रेंजर अगर आ जाए तो ये हमेशा भौंकने लगते हैं, ज़ोर ज़ोर से भौंकने लगता है और घर के अंदर के लोगों को पता चल जाता है कि अच्छा ज़रूर कोई आया है, तभी ये भौंक रहा है। और उसी से बिशन भी समझ गया था कि शिकारी इधर ही आ रहे हैं, क्योंकि ये जो डॉगी था ये शिकारी को देख के ही भौंक रहा था। क्योंकि बिशन डेली कर्नल साहब के घर पे आता था ट्यूशन्स पढ़ने के लिए, तो कुत्ता तो बिशन को पहचानता था, लेकिन कुत्ता शिकारियों को नहीं पहचानता था। इसीलिए जब शिकारी बिशन का पीछा करते करते कर्नल दत्ता के घर तक पहुंच गए थे, तो ये जो अल्सेशियन कुत्ता था ये शिकारियों को देख के ही भौंकने लगा था। बिशन ने इधर उधर देखा ताकि वह तीतर को कहीं अच्छी तरीके से छिपा सके। एक और शेड के नीचे बहुत सारा कबाड़ पड़ा था। कबाड़ मतलब टूटी फूटी यूजलेस चीजें जो हम ऐसे घर के कोने में कहीं पे रख देते हैं। उसी में एक टूटी टोकरी बिशन को दिखाई दे गई। यह ठीक है, टूटी सी एक टोकरी जहाँ पे यूजुअली कोई जाएगा नहीं। यह सोचते हुए उसने तीतर को टोकरी में रखकर अपने स्वेटर से ढक दिया ताकि तीतर को कोई देख ना ले और ये तीतर यहीं पे सुरक्षित सेफ रहे। घायल तीतर घबराया हुआ था, डर रहा था बेचारा, इसीलिए वह चुपचाप पड़ा रहा उस टोकरी में। तीतर को छुपाने के बाद बिशन ने सोचा, कि अब बाहर चलकर देखना चाहिए, पर वो जो अजनबी अनजान शिकारी थे उनके सामने भी नहीं पड़ना चाहता था, नहीं तो शिकारी तो बिशन को पकड़ लेंगे कि ये लड़के बता तीतर को कहाँ छुपा है। तो शिकारियों के सामने भी नहीं पड़ना चाहता था, नहीं आना चाहता था बिशन, इसीलिए उसने छत पर चढ़कर बैठना ठीक समझा। बिना सीढ़ी के छत पर चढ़ना उसके लिए बहुत आसान काम था। तो इस तरीके के घर के जो छत होते हैं जहाँ पे चढ़ने के लिए कोई सीढ़ी नहीं होती, हम लोग आराम से नहीं चढ़ पाएंगे, लेकिन बिशन को इस तरीके के छत पे चढ़ना भी बहुत आराम से आता था। वह अक्सर, मतलब कि वेरी ऑफन, यूजुअली वो इस तरीके की छतों पे चढ़ जाया करता था, इसीलिए उसके लिए बहुत ही आसान था। वह अक्सर इस शेड की ढलवा छत के सहारे ऊपर चढ़ जाता था। ढलवा छत मतलब जिनमें ढलान होती है, स्लोप होता है। बिशन लकड़ी के खंबे पर बंदर की तरह छलांग लगा के, जंप करके लटक गया और ऊपर की ओर खिसकते खिसकते, मतलब स्लाइड करते करते छत पर जा पहुंचा। खपरैल की ढलावदार छत थी। खपरैल मतलब ये जो टाइल्स दिखाई दे रहे हैं आपको, ये है खपरैल की ढलावदार स्लोपिंग रूफ, ढलावदार छत थी। इसीलिए वह चिमनी के पीछे छिपकर बैठ गया। चिमनी क्या होता है? घर के अंदर रसोई में जब खाना पकाया जाता है तो उसका जो धुआं निकलने के लिए एक एग्जिट बनाया जाता है, एक पाइपलाइन जैसी चीज़ जो उस धुएं को घर के बाहर ऊपर के रास्ते से निकाल देती है, तो उसी को कहा जाता है चिमनी। तो हमारा बिशन भी इसी चिमनी के पीछे जाके छिपके बैठ गया ताकि वो आने वाले शिकारियों को अच्छे से देख सके। चिमनी के पीछे छिपकर बैठ गया ताकि बिशन किसी और को दिखाई ना दे, यानी कि आने वाले जो शिकारी हैं वो ऊपर थोड़ी ना देखेंगे कि कौन हमें ऊपर से देख रहा है। शिकारी बिशन को नहीं देख पाएंगे, लेकिन बिशन स्वयं सब कुछ देख सकता होगा। इसलिए उसने ऐसा टॉप व्यू चूज किया, क्योंकि जो टॉप में बैठा रहता है उसे बहुत सारा एरिया ऊपर से नजर आता है, लेकिन जो नीचे होता है उसे ऊपर का एरिया उतना नजर नहीं होता, क्योंकि हम अक्सर सामने देख के चलते हैं, हम हमेशा ऊपर आसमान की तरफ देख के नहीं चलते, तो शिकारी भी बिशन को नहीं देख पाए रहे होंगे। उसने देखा कि दो शिकारी इधर ही चले आ रहे हैं और उनको देखकर कर्नल साहब का अल्सेशियन कुत्ता जोर जोर से भौंक रहा है। कर्नल ने कुत्ते को डांटा, चुप रहो, चुप रहो, पर वह नहीं माना, कुत्ता नहीं माना, वो भौंकता ही रहा। पिछले दोनों पांव को ऊपर करके खड़े होकर वह उछल उछल कर भौंकने लगा। वे दोनों शिकारी करीब आ गए, यानी कि और ज्यादा नजदीक आ गए, धीरे धीरे घर के दरवाजे तक पहुंच गए। तो कर्नल ने रौबदार आवाज में पूछा, रौबदार यानी कि बहुत ही प्रभावशाली। कर्नल क्योंकि आर्मी के एक ऑफिसर होते हैं, उनकी आवाज़ वैसे ही बहुत मोटी सी दमदार होती है और उनका बहुत ही प्रभाव रहता है, इन्फ्लुएंस होता है। तो बड़ी ही मोटी सी आवाज़ में, रौबदार आवाज़ में कर्नल साहब ने पूछा, कौन हो तुम और यहाँ किस लिए आए हो? तो शिकारी बोले, साहब हम शिकारी हैं, हर साल यहाँ शिकार के लिए आते हैं। तो कर्नल जी बोले, अच्छा तो तुम ही लोगों की गोलियों की आवाज़ें गूंज रही थी सुबह से। तो शिकारी बोले, आ, हाँ जी हाँ, पर हमारे पास लाइसेंस वाली बंदूकें हैं। लाइसेंस मतलब गवर्नमेंट से परमिशन लिए हुई बंदूकें, गन्स हैं हमारे पास, क्योंकि गन से जब बुलेट निकलता है, गोली निकलती है, उससे किसी की जान भी जा सकती है। कोई भी आम इंसान ऐसे बंदूक खरीद के घर पे नहीं रख सकता। अगर किसी को बंदूक खरीदना होता है तो उसको गवर्नमेंट की तरफ से परमिशन लेना होता है, वही परमिशन होता है लाइसेंस। तो शिकारियों ने बोला कि हमारे पास परमिशन है गन्स रखने का, हमारे पास लाइसेंस वाली बंदूकें हैं और सरपंच माधो सिंह भी हमें जानते हैं। सरपंच कौन होता है? गांव में जो न्याय करते हैं उनके हेड, ग्राम पंचायत के मुखिया। क्योंकि शहरों में जैसे हर जगह पुलिस स्टेशन होता है, हर गांव में, हर छोटे-छोटे गांव में पुलिस स्टेशन तो नहीं होता, लेकिन वहाँ के किसी इंसान को अगर न्याय पाना होता है तो वो कहाँ जाएगा? तो गांव के जो बहुत बड़े-बड़े हेड होते हैं, गांव के लोग आपस में ही चूज करके किन्हीं पाँच छः लोगों को गांव का हेड बनाते हैं, जो उनके मामलों को सुलझाते हैं, आपस के झगड़ों को सुलझाते हैं। तो उन ग्रुप में जो ग्रुप का लीडर होता है, हेड होता है, उन्हीं को सरपंच कहा जाता है। तो ये शिकारी भी बोल रहे थे कि हमारे पास जो बंदूकें हैं हमने परमिशन लिया हुआ है, और इस गांव के जो सरपंच है ना माधो सिंह जी, वो भी हमें जानते हैं, मतलब हम कोई ऐसे आम शिकारी नहीं हैं, हम कोई स्पेशल शिकारी हैं। तो कर्नल साहब बोले, तो तुम हर साल तीतरों का शिकार करते हो? कर्नल जी ने मजाक सा उड़ाते हुए कहा। तो शिकारी बोले, जी हाँ, तीतर भी मार लेते हैं कभी-कभी। तो अभी-अभी एक लड़का हमारा शिकार तीतर को लेकर आपके यहीं पे आ छिपा है और हम उसी को ढूंढ रहे हैं। तो कर्नल जी बोले, अच्छा तो तुम इतने सारे तीतर मारते हो, उनका क्या करते हो? कर्नल साहब ने पूछा। तो शिकारी बोले, सीधी सी बात है साहब, खाते हैं।
दूसरे शिकारी ने जवाब दिया। फिर कुछ रुककर बोला, आ, अब तो उस लड़के को ढूंढवा ही दीजिए साहब, कितने क्वेश्चंस तो पूछ चुके हैं और हम आंसर दे चुके हैं, अब तो उस बच्चे को ढूंढवा दीजिए। ढूंढवा दीजिए मतलब किसी से कहकर सर्च कर दीजिए, क्योंकि कर्नल साहब के घर के अंदर अब शिकारी जाकर थोड़ी सर्च कर सकते हैं। किसी के घर में जब हम जाएंगे कोई सामान ढूंढने तो हम बोलते हैं ना कि हमारा जो बॉल है वो आपके घर के अंदर ही आ गया, आप थोड़ा ढूंढ दीजिए ना। तो वैसे ही शिकारी बोल रहे थे कि उस लड़के को ढूंढवा दीजिए साहब, वह इधर ही कहीं छुपा हुआ है। कर्नल दत्ता ने उनकी बातों पर, उन शिकारियों की बातों पर कोई ध्यान नहीं दिया और गुस्से से कहा, कैसे लोग हो तुम, हर साल आकर इतने तीतर मार डालते हो, कुछ को तो खा लेते हो और बाकी को घायल करके, इंज्योर करके यहाँ तड़प तड़प कर मरने के लिए छोड़ जाते हो। बेचारे तीतरों को कितना दर्द होता होगा। जब फसल कटती है, जब फसल को, क्रॉप्स को हार्वेस्ट किया जाता है, तब ढेरों मरे हुए तीतर मिलते हैं। कितना बुरा लगता है देख के। कर्नल दत्ता की बात सुनकर वे दोनों कुछ घबरा गए, क्योंकि कर्नल दत्ता बहुत ही ऊंची आवाज़ में उन दोनों को डांट रहे थे और उन शिकारियों को ये उम्मीद भी नहीं थी कि कर्नल इस तरह उन्हें डांट देंगे। शिकारियों को लग रहा था कि वो बच्चे को ढूंढने में कर्नल जी उनकी मदद करेंगे, लेकिन कर्नल दत्ता ने तो उल्टा उन्हें डांट दिया। कर्नल दत्ता ने उन्हें इतना ही कहकर नहीं छोड़ा। वे आगे बोले कि पक्षियों को मारने और उससे भी ज़्यादा उन्हें घायल करके छोड़ जाने में तो कोई बहादुरी नहीं है, क्योंकि कर्नल जी भी आर्मी के ऑफिसर रह चुके हैं। शायद उन्होंने भी दुश्मनों से जंग लड़ते हुए बहुत सारे बदमाश लोगों के ऊपर, दुश्मनों के ऊपर गोलियां चलाई हुई होंगी, जिसमें बहुत बहादुरी का काम होता है, देश की रक्षा करने का काम होता है। लेकिन इन शिकारियों ने जो बंदूक की गोली चलाई है उससे उन्होंने किसी की जान बचाई नहीं, बल्कि मासूम पक्षियों की जान ली है, उन्हें मार डाला है, और इसमें तो कोई बहादुरी नहीं है। अब तुम दोनों यहाँ से जा सकते हो, यहाँ तुम्हारा कोई तीतर वीतर नहीं है। अब जाते हो या नहीं, खड़े क्यों हो? ऐसा कहकर शिकारियों को डांट लगा दी कर्नल जी ने। बिशन चिमनी के पीछे से सब देख रहा था और सुन रहा था। वे दोनों शिकारी बिना कुछ बोले पीछे मुड़े और वापस चल दिए। कर्नल दत्ता ने गुलाब चंद से, जो बरामदे की सफाई कर रहा था, उससे दवाई छिड़कने वाली मशीन लाने को कहा। तभी बिशन छप्पर से, छप्पर से मतलब छत से, शेड पर होते हुए नीचे कूद पड़ा। उसने तीतर को टोकरी से उठा लिया और घर में घुसते ही मालकिन को पुकारने लगा, बहू जी, बहू जी, बहू जी मतलब मालकिन, जल्दी आइए, यह बहुत जख्मी है। यह मतलब यह तीतर बहुत जख्मी है, आकर इसे देखिए, ताकि वो लोग जल्दी से आए और तीतर के चोट के ऊपर कुछ दवाई लगा सके। बिशन की आवाज़ सुनकर कर्नल दत्ता भी अंदर आ पहुंचे और बोले, अच्छा तो तीतर चुराने वाला लड़का तू ही था। बिशन बोला, क्या करता बाबूजी, इसे बहुत चोट लगी है, अगर मैं न लाता तो यह मर जाता। फिर कर्नल जी बोले, अब तो इसका क्या करेगा? तो बिशन बड़ी मासूमियत से बोला, मैं इसे पालूंगा बाबूजी, पालूंगा मतलब मैं इसे पेट बना के अपने ही साथ रखूंगा, बिशन ने कहा। कर्नल साहब मुस्कुरा दिए। उन्होंने घायल तीतर को देखा, उसका एक पंख टूट गया था। शिकारियों के गोली लगने की वजह से तीतर का एक पंख टूट गया था, एक साइड का विंग टूट गया था, जिससे वह उड़ नहीं पा रहा था। अब शायद ही वह उड़ सके। कर्नल जी ने बोला, जाओ दवाइयों का बक्सा लेकर आओ, फर्स्ट एड बॉक्स लेकर आओ। बिशन दौड़ कर बक्सा ले आया। कर्नल दत्ता ने तीतर के पैरों का जख्म साफ किया, जहां पे खून बह रहा था पहले कॉटन से उसे अच्छे से वाइप किया, फिर उस पे दवाई लगा दी, पंख फैलाकर उस पे टेप लगा दिया, बैंडेड, ताकि वह ज्यादा हिले डुले नहीं। फिर उन्होंने बिशन से कहा, बिशन अगर तुम इसे गेंदे के पत्तों का रस दिन में दो तीन बार पिलाओगे तो यह जल्दी ठीक हो जाएगा। हमारे बहुत सारे प्लांट्स में से है ना, जो मेडिसिनल प्लांट्स होते हैं, जिनमें मेडिसिन की क्वालिटीज़ होती हैं। तो बिशन को भी कर्नल जी ने बोला कि अगर तुम Marigold के प्लांट के लीव्स का जो जूस होता है उसे निकाल कर इस तीतर को पिलाओगे तो ये जल्दी ठीक हो जाएगा, इसका जो चोट है वो जल्दी भर जाएगा। तभी तब तक बहू जी एक कटोरी में दलिया ले आई। दलिया क्या होता है? दलिया एक ऐसी चीज़ होती है जो गेहूं से बनती है, वीट प्रोडक्ट, शायद आपने भी खाई होगी। और तीतर को दलिया खिलाते हुए बोली, बिशन इसे, इस तीतर को रोज दलिया भी खिलाना। तीतर को दलिया बहुत पसंद होता है। बताइए क्यों? क्योंकि तीतर को जैसे वीट बहुत पसंद है, गेहूं बहुत पसंद है, तो गेहूं से बनी दलिया भी तीतर को बहुत पसंद है। और अगर बिशन रोज दलिया तीतर को खिलाएगा तो तीतर क्या करेगा? उसके पीछे पीछे घूमेगा, और दे दो और दे दो। तभी कर्नल जी ने बोला, तब तो यह यह मतलब यह तीतर बिशन के पीछे पीछे ही घूमता रहेगा। कर्नल ने हंसते हुए कहा, अच्छा बिशन, तुम जानते हो तीतर कैसे बोलता है? बहू जी ने पूछा। बिशन ने अपने हाथों को मुंह पर रखकर तीतर की आवाज निकाली, क्वाक क्वाक क्वाक। कर्नल दत्ता ठहाका मारकर हंस पड़े। ठहाका मारकर मतलब आहा, एकदम जोर से अचानक से आवाज करते हुए हंस पड़े। बहू जी भी मुंह पर पल्लू रखकर हंसने लगी। पल्लू जो है साड़ी का एक साइड होता है। बिशन भी हंसता हुआ हिरन की तरह छलांगे लगाता तीतर के साथ वहां से अपने घर की ओर भाग चला। हिरन की तरह छलांग लगाता मतलब हिरन की तरह ही उछल कूद कर खुशी के मारे अपने घर चला गया तीतर को लेके। बिशन खुश क्यों था? क्योंकि वो तीतर को बचाने में कामयाब जो हो गया था और इसी खुशी की वजह से खुशी से वो झूम उठा। जैसे हिरन छलांग लगा लगा के चलते हैं तो वो भी खुशी से झूम उठा और तीतर को अपने साथ लेके अपने घर चल दिया। इस प्यारी सी कहानी को लिखा है श्री प्रतिभा नाथ ने। इस पाठ के अभ्यास प्रश्नों को हम अपने पाठ वीडियो में सॉल्व करेंगे, जिसका लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो हम मिलते हैं बहुत ही जल्दी हमारे भाग के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद एवं आपका दिन शुभ रहे।
Thanks for watching and do like, share, subscribe our channel Mint Talk India for more upcoming videos.